नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Gs point Ashish में। आज हम पढ़ते हैं होमरूल लीग आंदोलन। 1914 ईस्वी में आठ वर्ष की सज़ा काटकर तिलक जल जब जेल से रिहा हुए, तब स्वराज प्राप्ति के लिए सरकार पर दबाव डालने के उद्देश्य से तिलक एवं एनी बेसेंट ने एक ऐसे आंदोलन को शुरू करने का निर्णय लिया जो व्यवस्था के अधीन रहते हुए संघर्ष कर सके। इसी उद्देश्य की प्राप्ति के लिए आयरलैंड के होम रूल आंदोलन से प्रेरणा लेते हुए भारत में होम रूल आंदोलन का सूत्रपात किया। एक तिलक का होमरूल लीग आंदोलन, दूसरा एनी बेसेंट का होमरूल लीग आंदोलन। बाल गंगाधर तिलक ने होमरूल लीग की स्थापना अप्रैल 1916 में की, जिसके सचिव एन सी केलकर थे। तिलक के होमरूल लीग का कार्यक्षेत्र महाराष्ट्र, बंबई को छोड़कर कर्नाटक, मध्य प्रांत एवं बरार में खोली गई। तिलक ने मराठी भाषा में केसरी और अंग्रेजी भाषा में मराठा नामक पत्रों के माध्यम से होम रूल की अवधारणा का प्रचार किया। इनका उद्देश्य स्वराज की मांग, भाषाई प्रांतों की स्थापना तथा शिक्षा के प्रचार प्रसार का करना था। एनी बेसेंट के होमरूल लीग आंदोलन। एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 ईस्वी में मद्रास में होमरूल लीग की स्थापना की घोषणा की। इनके लीग के सचिव जॉर्ज अरुंडेल थे। बेसेंट की होमरूल लीग आंदोलन का कार्यक्षेत्र तिलक के कार्य क्षेत्रों को छोड़कर शेष संपूर्ण भारत में फैला था। लेकिन एनी बेसेंट की लीग का संगठन तिलक की होमरूल लीग की तुलना में काफ़ी कमज़ोर था। एनी बेसेंट ने कॉमनवील और न्यू इंडिया नामक पत्रों के माध्यम से प्रचार प्रसार किया। गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा स्थापित संस्था सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के सदस्यों को लीग में प्रवेश की अनुमति नहीं थी। होमरूल लीग आंदोलन के बढ़ रहे प्रभाव से चिंतित होकर सरकार ने जून दो जून 1917 ईस्वी में Annie Besant, George Arundale, B P Wadia को गिरफ्तार कर लिया। इस गिरफ्तारी के विरोध में सर एस सुब्रमण्यम अय्यर ने अपनी नाइट की उपाधि वापस कर दी थी। लीग के गठन से कांग्रेस में एक नई ऊर्जा का संचार हुआ, जिसने नए वायसराय को व्यापक सुधार कार्यक्रमों की घोषणा करने के लिए बाध्य कर दिया।
1917 ईस्वी में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधारों की घोषणा के बाद एनी बेसेंट इनकी समर्थक बन गईं और दूसरी ओर तिलक को इंडियन अनरेस्ट के लेखक वैलेंटाइन सिरोल पर मानहानि का मुकदमा करने के लिए ब्रिटेन जाना पड़ा। फलस्वरूप होमरूल लीग आंदोलन नेतृत्वविहीन होकर समाप्त हो गया। लखनऊ समझौता। 1916 ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन लखनऊ में आयोजित किया गया, जिसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की। इस अधिवेशन की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि यह थी कि गरम दल का कांग्रेस में पुनः प्रवेश किया गया। कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की एक अन्य महत्वपूर्ण उपलब्धि यह थी कि कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के मध्य समझौता हुआ। इस अधिवेशन में कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग एक दूसरे के करीब आए तथा दोनों ने सरकार के सामने अपनी समान मांगें प्रस्तुत की। कांग्रेस द्वारा उत्तरदायी शासन की मांग को लीग ने स्वीकार कर लिया। कांग्रेस ने मुस्लिम लीग की मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन की मांग को स्वीकार कर लिया। प्रांतीय व्यवस्थापिका सभाओं में निर्वाचित भारतीय सदस्यों की संख्या का एक निश्चित भाग मुसलमानों के लिए आरक्षित कर दिया गया और केंद्रीय व्यवस्थापिका सभा में कुल निर्वाचित भारतीय सदस्यों का एक बटा नौ भाग मुसलमानों के लिए आरक्षित किया गया। कांग्रेस एवं लीग में इस समझौते को लखनऊ समझौते के नाम से भी जाना जाता है।